आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हमें क्वेश्चन में कहा गया है a train travel for five one by two hours, okay, five one by two hours, the first half of the distance at 60 kilometer per hour and the other half at 20 meter per second. The total distance in kilometer traveled is। तो हमें ये क्वेश्चन में कहा गया है कि एक ट्रेन है जो अपनी पूरी डिस्टेंस को five one by two hours यानी कि साढ़े पाँच घंटे में कवर करती है, जिसमें से आधी डिस्टेंस वो साठ किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चल रही है और आधी डिस्टेंस वो ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड से चल रही है। तो हमें टोटल डिस्टेंस उसने उसने कितनी कवर करी है किलोमीटर में हमें बतानी है। तो इसके लिए हम सबसे पहले क्या करेंगे कि हमें जो ये दिया हुआ है यहाँ पे ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड, इसको हमें किलोमीटर पर आवर में हमें निकालना पड़ेगा, क्योंकि हमें आंसर भी किलोमीटर में चाहिए और जो स्पीड हमें दूसरी दी हुई है वो भी हमें किलोमीटर पर आवर में दी हुई है। तो इसको हम चेंज करते हैं। हमें दिया हुआ है ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड, ठीक है। अगर हम किसी स्पीड को मीटर पर सेकेंड को किलोमीटर पर आवर में हम अगर चेंज कर रहे हैं तो उसके लिए सिंपल हमें क्या करना होता है, एट्टीन बाई फाइव से मल्टीप्लाई कर दे तो हमारी वो जो आंसर आएगा वो आ जाएगा किलोमीटर पर आवर में। सिमिलरली अगर कुछ हमें किलोमीटर पर आवर में दिया है और मीटर पर सेकंड में चेंज करना है तो हमें फाइव बाई एटीन से करना होता है। इसको हम सॉल्व कर लेते हैं। फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी तो हो गया, ये हो गया सेवेंटी टू किलोमीटर पर आवर। तो हमारी आधी डिस्टेंस उसने कवर करी है सेवेंटी टू किलोमीटर पर आवर की स्पीड से और आधी डिस्टेंस सिक्सटी किलोमीटर पर आवर की स्पीड से। अब हम देखते हैं, हमें पता है कि स्पीड इक्वल टू होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम, ठीक है, ये हमें पता है। अब हम क्या करेंगे, हमें स्पीड पता है, टाइम पता है, डिस्टेंस नहीं पता है, तो हम मान लेंगे let distance equal to x, distance हम मान लें कि एक्स है, ठीक है। अब हम क्या कर सकते हैं, इसको ये लिखा हुआ है ऐसे, speed equal to distance by time, तो time equal to speed by time equal to distance by speed, ठीक है, हम ऐसे लिख सकते हैं इसको, time equal to distance by speed. Time इधर चला गया, स्पीड इधर आ गया। अब हमें पता है टाइम हमें दिया हुआ है कितना, five one by two hours, यानी कि इलेवन बाई टू आवर्स। तो टाइम की जगह पे हम लिख देंगे इलेवन बाई टू आवर्स हो गया, ठीक है। डिस्टेंस हमसे कहा गया है, जैसा क्वेश्चन में दिया वैसे ही करते हैं बिल्कुल वन बाई वन, कि उसने आधी distance, half distance, first half distance sixty kilometre per hour से वो चला है। तो डिस्टेंस यानी कि टोटल तो हमारी एक्स है, तो half distance x by two किससे चला है वो, सिक्सटी किलोमीटर पर आवर से, और रिमेनिंग हाफ किससे चला है, वो चला है सेवेंटी टू किलोमीटर पर आवर की स्पीड से।
72 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से वो चला है, ठीक है। इसको हम सॉल्व कर लेते हैं। तो यहाँ 11 बाई टू ऐसा ही रहेगा, ये हो जाएगा x by one twenty plus x by one forty four, ठीक है। अब हम इन दोनों का एलसीएम ले लेंगे, तो एलसीएम जब लेंगे तो मेरा एलसीएम आएगा 720, ठीक है, 720 आएगा एलसीएम, तो आ जाएगा, ये आ जाएगा मेरा सिक्स एक्स और ये मेरा हो जाएगा वन फोर्टी फोर है, ये मेरा हो जाएगा फाइव एक्स, ठीक है। और यहाँ मेरा eleven by two equal to में मेरा चल रहा है, ठीक है, ये सब हमारा चल रहा है। अब नेक्स्ट हम करते हैं, इसको हम और हम सिंप्लीफाई करते हैं, इलेवन बाई टू यहीं रहेगा, ये हमारा हो गया eleven x by seven twenty, eleven eleven cancel, ये टू से टू थ्री ज़ा सिक्स, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, थ्री सिक्सटी, ठीक है। तो यहाँ से हमारी x जो कि हमारी डिस्टेंस थी, ठीक है, वो कितनी आई है हमारी थ्री सिक्सटी, थ्री सिक्सटी, ठीक है। तो यही हमारी आंसर है, क्योंकि डिस्टेंस हमारी आ रही है थ्री सिक्सटी। तो हम ऑप्शन में देखते हैं, हमारा ऑप्शन सी, ऑप्शन थ्री हमारा सही आंसर होगा, थ्री सिक्सटी।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।